इस कुश्यन में जो आपके पास four students है तो एक example से हम लोग इसको start कर लेता है four students आगर भी ने पास है और इन four students को आपने two groups में डिवाइट करना है तो ये group one हो जाएगा ये group two हो जाएगा two groups में आपने डिवाइट करना और किते possible ways में आप इनको इनके arrangement कर सकते हैं तो मैं एक सबसे पहली permutation में लिखता हूँ कि ये a और b मैंने group अच्छा हर group में जो है two students उनने चाहिए तो हर group में आपके पास two students आगए तो group one जो है आपके पास इसमें a और b मैंने student रखा और group two जो है इसमें c और d मैंने रखा अच्छा एक तो यह permutation बन गई एक और permutation बनाता हूँ जो इसको बिल्कुल सेम होगी वह permutation यह है group one में जो है मैं रख रहा हूँ b a और group two में जो रख रहा हूँ c और d रख रहा हूँ तो अब आप यह देखें यह permutation बनी विये और यह वाली permutation बनी विये यह दोनों एक वल है इसमें कोई फर्क नहीं group one में a और b element है इसमें भी आई है group one में आपके पास a और b element है तो group के अंदर जो आप interchange कर रहे ना वह तो matter नहीं कर रहे इसी तरह है इस group में भी आप interchange करेंगे एक group में आपके पास c d a d c a matter नहीं आपके पास तो inside the group जो है आपके पास interchange matter नहीं कर रहा हूँ तो इसका answer जो होना चाहिए तो आपके पास, अगर आप एक sequence में इसको arrange करते है तो इसका answer होना चाहिए तो फोर-factor की लागा आप sequence मेरेंगे क्यूंकि आपके पास इसका order जो है वो matter नहीं कर रहा है inside the group इसमें भी order matter नहीं कर रहा है इसका मतलब है यह same kind के elements आजाएंगे यह से यह जो आपके पास identical element आजाएंगे तो identical element वाला theorem आपलाय करेंगे इसमें भी आपके पास identical है इनको interchange करने से order इसका matter नहीं कर रहा है तो कोई sense नहीं बन रहा उससे group तो वही बन रहा है ठीक है एक तो यह बात हो गोई तो इतने possible ways में answer आजाना चाहिए इसका ठीक है तो इसका answer जो होना चाहिए वहूना चाहिए 6 answer होना चाहिए इसका अब मैं इसके तमाम possible ways बना रहता हूं C जो वह ऐसे सबके Σाथ आ गया इसे वह डी के साथ नहीं आया था और D जो फिर बागी सबके साथ आजाएगा चैनल यह ग्रुप वन आपके पास है गूपने तो एसी है तो ग्रुप टू में आएगा आपके पास बी और डी आएगा लिए और सिनाव गार जाएगा विए दिवर दी अजाएगा गार लिए आपके पास बन गए तोटल टोटल 6 possible ways बन गया है लेकिन इसमें भी अभी एक मसला है यह जो आपके पास पहला लिखा हुआ है ग्रूप पहला जुब लिखा हुआ है आपके पास और जो लास्ट पर्मुटेशन लिखा हुआ है यह दोनों सेम है किस तरह से सेमें एक ग्रूप में अपसमें इंट्रचेंज होने से ग्रूप में पी कोई फ़र्ग नि पढ़ लाइन की बात में प्तादूंसे आपके पास एक वस्ताल की यह और यह और यह और यह और आपके पास यह और यहे और श्रaron लर्ट सुसका मतर्ब पर किलेक्स तीन तो एकृष्ट जो अनगा यक पुस does cosas मैं मिटा देता हूँ इसके साथ एक बाल आरा था इसको भी मिटा देता हूँ अब असल जो बने चाहिए आपके पास वह बने चाहिए अच्छा यह गुरुप साथ नगे चींज में और जो है यह ऑरर जो यह तो यह तो यह तो आप क्या करेंगे में multiply by two factorial और करेंगे आप तो अब इसका आंसर जाएगा ना वो थ्री आएगा ये आपके पास correct answer होगा तो ये थ्री आपके पास possible ways है कि four students तो आप two groups में आप divide करें और हर group में जो वो two students हो अच्छा इसके पाद और एक और example कर लेता है तो फिर उसमें पिर आपको ज्यादा सही समझगा आजाएगा अच्छा ये question भी पहले वाले question की तरह है इसमें 12 students है और three groups में इनको divide करना है 12 students को three groups में equally distribute करना है यानि कि एक group में आपके पास four members आ जाएगे तो ठीक है ये मैं आपके पास three groups मेंने बना लिये ये एक group जो है ये four students का है ये दूसरा वाला group जो है ये भी four students का है ये तीसरा वाला group जो है ये भी four students का है तो ये total इस तरह से 12 arrangements हो जाएगी मेरे पास तो पहले group में मैं person A, person B, person C, person D जो है place कर दिये मैंने पहले group में इसी तरह दूसरे group में भी four members आ जाएंगे तीसे group में भी four members आ जाएंगे ठीक है? तो इसका answer क्या बनता है? आपके पास 12 factorial बनता है लेकिन जो group के अंदर inside the group जो आपके पास order है वो matter नहीं कर रहा है कि जैसे अगर मैं ये बोलू के B, A, C, D ये पहले group में या मैं ये बोलू के A, B, C, D ये पहले group में तो है तो वो चारो पहले group में उसको आगे पीछे बोलने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो इसका मतलब है ये आपके पास जो है ये four elements जो है ये आपके पास identical आ रहे हैं इनको change करने से कोई फर्क नहीं पड़ा आपके पास तो ये four factorial से divide होगा क्योंकि identical है इसी तरह next group में भी आई है कि इनकी position change करने से कोई फर्क नहीं पड़ा तो ये identical होजाएंगे आपके पास इसी तरह last group में भी आई है तो मैं क्या करूँ four factorial से divide करा लेता हूँ पहले group के लिए दूसरे group के लिए भी आई करता हूँ four factorial से divide करा लेता हूँ तो यहां तक तो ये बात होगई ये group के अंदर elements को interchange करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसका order matter नहीं करेगा तो आप theorem apply कर सकते हैं वो divided by n factorial वाला अच्छा अब ये जो group आपके पास पहला group जो है इसमें ABC element है अगर इस group को ठाके आखिर में रख दें तो भी उसी group में ABC element होंगे तो ये group जो आपस में interchange हो रहें इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा पहले group को बाद में लिख भोलूँ मैं तो इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो groups की permutation भी जो है वो matter नहीं कर रहा आप क्या करेंगे इसको भी three groups हैं आपके पास तो three factorials से आप इसको divide करेंगे तो three factorials divide कर देंगे और बस आप ये इसका answer आजाएगा आपके पास तो five seven seven five ये answer हो जाएगा इसका next question है वो भी इसी theorem का question है कि seven graduates हैं आपके पास और इनको जो है न ये conference में गएवे हैं तो conference में इनको room मिले हैं एक room जो है वो triple bed का है और दो room जो है आपके पास double two person के हैं तो ये मैं तीन पहले तो मैं ये seven graduates students मैं लिख दूँ के student A student B, student C, student D तो ये आपके पास total seven students आगए अब जो है मैंने ये rooms बना लिए ये three person वाला room है ये two person वाला room है और ये भी two person ये total जो आपके पास three rooms आगए आपके पास इन में मैं सबसे पहली permutation मैं लिखता हूँ कि A, B, C को जो है न मैं three room वाले में जो है मैं shift कर देता हूँ three person वाले room में shift कर देता हूँ फिर इसी तरह DE को इसमें shift करता हूँ और FG को इसमें shift करता हूँ तो अब अगर मैं ये बुलू कि जो है जो three person वाला room में उसमें मैंने B, C और A element को रखा है इस students को रखा है तो या फिर मैं ये बुलू A, B, C student को रखा है या फिर या मैं बुलू C, B, A student को रखा है तो इस तरह आगे पीचे बोलने से कोई फर्क नी पढ़ रहा वो तीनों उसी room में है तो inside the room आपके पास ये permutation का order जो है ये matter नहीं कर रहा तो जब order matter नहीं कर रहा तो आपको three factorial से divide कराना पड़ेगा क्योंकि ये three identical objects है इसी तरह दूसरे वाले में भी आई है तो इस seven factorial वैसे इसका answer होना चाहिए था तो मैं सबसे पहले three factorial से divide कर दूँ जो दूसरा room में उसमें भी आई है कि DE लिखू या ED लिखू तो उससे भी कोई फर्क नी पढ़ ला तो ये two factorial से divide होगा इसी तरह अगला वाला भी two factorial से divide होगा अब इसमें जो ना दो ग्रूप ऐसे हैं दो rooms ऐसे हैं जिनको interchange करने से कोई फर्क नी पढ़ेगा जैसे मैं बोलूँ कि दो double room है पहले room में जो आपके पास FG है और दूसरे room में DE है या फिर मैं इस तरह बोलूँ पहले room में FG है DE है और दूसरे room में FG है तो इसकी भी जो ना position change करने से कोई फर्क नी पढ़ ला क्योंकि ये room जो है दोनों की capacity room की जो है वो same है तो ये आपको ये जो है identical object हो जाएगा ये क्योंकि दो same capacity के room है तो आपको two factorial से एक और दफर divide करना पड़ेगा हाँ इससे फर्क पड़ सकता है कि मैं E को अगर उदर भेज दूँ three person वाले room में तो फिर वो फर्क पड़ेगा कि A, B और E साथ हो गए उसको D को अगर D का अगर friend जो E है तो ये को फर्क पड़ेगा कि मैं उस वाले group में क्यों चला गया तो इसका answer जो होगा 105 answer होगा इसको simplify करके अच्छा एक और ये बिल्कुल ये भी वही उसी तरह का ही question है कि इसमें आपके पास 10 players है इनको एक raw में arrange करना आपने ये 10 players मैंने ये इस तरह एक raw में arrange करती है अच्छा इन ये जो 10 players है ना ये इस तरह से इनको identify करना है कि पहला एक जो इन में से freshman है दूसरा sophomore है और तीसरा जो आपके पास four junior है आपके पास और three senior है इस तरह से divide करना है इनके नाम तो दिये वे नहीं है और आखिर में ये बात लिखा है how many different ways can they be arranged in raw if only their class level be distinguished तो सिफ इनका class level जो है ना वो इनको different arrangement करवा सकता है वरना अगर class level different नहीं है तो ये same कैलाएंगे ये अफिर जैसे ये senior है, ये senior है, ये senior है ये तीनो senior जो है ये same कैलाएंगे आपके पास तीनो senior सेम कैलाएंगे इस वाले senior को उठाके इधर रग दूँ तो इससे कोई permutation different नहीं हो रही है ये आपके पास identical object हो जाएगा हाँ अगर इन senior के नाम लिखे होती है ये A person है, ये B person है, ये C person है तो फिर इनको change करने से permutation लाजमे different होती अब क्योंके इसके नाम तो नहीं दिये है कि इनको सिर्फ distinguish भी इनके class level से ही करना है तो इसका मतलब भी ये identical object हो जाएंगे four junior identical object हो जाएंगे और ये two so four more identical object हो जाएंगे तो वैसे इसका अंसर होना था 10 factorial लेकिन आप theorem से जो आप इसको divide कराएंगे क्योंके identical objects आप जाएंगे तो ये इसका अंसर होगा solve कर लेंगे तो 12600 है जाएगा अंसर